किसान भाइयों राम राम, सत श्री अकाल, सलाम। किसान भाइयों आज हम बात करेंगे बाजरे की फसल के अंदर जो खरपतवार होते हैं, नदीन होते हैं, उसके बारे में कि उसे किस प्रकार कंट्रोल करें। किसान भाइयों अकेला बाजरा ही नहीं, बाजरे के अलावा गन्ना, ज्वार और मक्का जो है, यानी कि चार फसलों के अंदर मैं ऐसी दवाई बताने जा रहा हूँ आपको जो हर प्रकार के उसके अंदर जैसे पत्थर चट्टा, लहसुआ, सवांक, गोखरू, बंसी, क्रेब घास, जंगली चौलाई, हुल हुल, मकड़ा, विषखपरा, दूधी, बथुआ और इसके अलावा भी कागलेर, गुनरा, सरेली, घोड़ा मोत को भी ये ख़त्म करती है। तो किसान भाइयों बाजरे की अगर फसल की बात करें तो राजस्थान की बिरानी फसलों के अंदर किसानों के लिए एक बहुत बड़ी समस्या रहती है जो खरपतवार होता है उसमें, क्योंकि पहले पुराने समय के अंदर तो लोग जो है हाथों से ही इसे निकालने का कार्य करते थे। आजकल ट्रैक्टरों का साधन हो गए, लोग ट्रैक्टरों से भी इसकी जो है अंदर से सीलर लगाकर ख़त्म कर देते हैं, लेकिन उससे बाजरी का नुकसान काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो जो अंदर दवा का छिड़काव करने का जो है, ये जो जैसे पंजाब हरियाणा है उसमें तो गन्ने के अंदर बहुत लंबे समय से लोग इन दवाइयों का छिड़काव करते आ रहे हैं, लेकिन जो राजस्थान के किसान हैं उन्हें अभी तक जो है पूरी तरह से इस चीज़ का पता नहीं चला है और बहुत सारे किसान डरते भी हैं क्योंकि ये बारह महीने से एक फसल आती है, वो भी बारिश के ऊपर होती है, तो किसानों के मन में एक भय, एक खौफ रहता है कि कहीं दवा करने से हमारी बाजरे की फसल ख़त्म ना हो जाए। तो किसान भाइयों को मैं ये बात बता देना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं है किसान भाइयों, आप निश्चिंत होकर खड़ी बाजरी के ऊपर खुला फुहारा बाजरी के ऊपर कर सकते हैं, इससे बाजरी आपकी नहीं जलेगी, लेकिन जो उसके अंदर खरपतवार हैं वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएंगे। और आ, उसके बाद आप देखेंगे कि चार पाँच दिन बाद जैसे ही पूरा घास ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद जो बाजरी की बढ़वार है, बाजरी की ग्रीनरी है, वो देखने लायक ही बनेगी। बहुत शानदार फसल चलेगी, खूब चलेगी, फैलाव खूब होगा। जो बाजरी का पौधा है वो खूब पौधा मतलब जो है ग्रोथ मारेगा नीचे से, उसकी शाखाओं की संख्या है उसमें लगातार वृद्धि होगी। तो आप इसको जो है बाजरा, मक्का, ज्वार और गन्ने की फसल के अंदर आंख मीच के कर सकते हैं। चलते हैं किसान भाइयों, बात करते हैं कि ऐसी कौन सी दवा है जिसका छिड़काव करके हम जो खरपतवार से निजात पा सकते हैं। तो किसान भाइयों यहाँ पर हम दो प्रोडक्ट लेके आए, एक बायर कंपनी का फुस्ट के नाम से है, दूसरा टाटा का एट्राटाफ के नाम से है। बात करें कि इन दोनों के अंदर क्या है, तो दोनों के अंदर एट्राजिन पचास परसेंट डब्ल्यू पी है, यानी कि अवेलेबल पाउडर फॉर्म में अंदर, पाउडर फॉर्म के अंदर ये आता है। और आप इसका जो छिड़काव है करके अपनी फसल के अंदर, बाजरा के अंदर पूर्ण रूप से जो खरपतवार हम आपको बता के गए हैं उन सभी के ऊपर आसानी से नियंत्रण पा सकते हैं। किसान भाइयों अगर इसकी डोज की बात करें तो डोज रहने वाली है 500 ग्राम प्रति एक एकड़ के हिसाब से। अगर बीघा की बात करें तो बीघा के अंदर आप 300 ग्राम डोज ले सकते हैं इसकी।
300 ग्राम डोज डालकर बाजरा के अंदर पूर्ण रूप से आप जो खरपतवार है उन पर नियंत्रण कर सकते हैं। दोनों प्रोडक्ट अच्छी कंपनियों के हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी कंपनियों के ये प्रोडक्ट, ये टेक्निकल आता है। आप मार्केट से जाकर पेस्टिसाइड खाद बीज की दुकानों से जाकर और बहुत सारी कंपनियों का जो टेक्निकल आता है वो अच्छी कंपनी का होना चाहिए, लेके अपने खेत के अंदर छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर इसकी कीमत की बात करें तो इसका जो खर्चा है वो लगभग साढ़े तीन सौ रुपये किलो के आसपास होता है, यानी कि बीघे का खर्चा आपको लगभग दो सौ रुपये बीघा पड़ने वाला है, जो कोई ज़्यादा नहीं है, नॉर्मल है। यानी कि इतने पैसे में तो एक मज़दूर भी नहीं आता है, और अगर मज़दूर आ भी जाए तो वो एक बीघे में तो दूर की बात है, बीघे का चौथा हिस्सा भी गुड़ाई नहीं कर सकता है। तो किसान भाइयों, ये थी संपूर्ण जानकारी। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, क्योंकि कमी रहती है कि आप वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। लाइक करने से हमारा हौसला बढ़ता है और शेयर करने से किसान भाइयों बहुत सारे गरीब मज-, मजबूर किसान होते हैं जो ऐसी दवाइयों का इंतज़ार कर रहे होते हैं लेकिन मिल नहीं, मिल नहीं रही होती हैं। अगर आप वीडियो को शेयर करोगे तो उन तक सही जानकारी पहुंचेगी और वो भी अपने खेत में इस दवा का छिड़काव करके निजात पा सकेंगे। मिलते हैं किसान भाइयों नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी जानकारी के साथ। तब तक दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।